तो दोस्तों सबसे पहले आपको फेसबुक को ओपन करना है एंड यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है ऊपर में। एंड गाइस क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको नीचे आ जाना है यहाँ पे। एंड गाइस यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से सेटिंग पे क्लिक करना है। एंड दोस्त यहाँ पे आपको बहुत सारे सेटिंग देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्त आपको सबसे पहला वाला सेटिंग को क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। आपको यहाँ पे देख सकते हो अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन होगा। एंड गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको सबसे नीचे वाले जो ऑप्शन दिख रहा है डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन, और नीचे में आप पढ़ सकते हो टेम्पोररी डीएक्टिवेट और परमानेंटली डिलीट your account, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन होगा एंड यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, सबसे पहला में डीएक्टिवेट अकाउंट और दूसरा में डिलीट अकाउंट। तो दोस्तों मुझे परमानेंटली डिलीट करना, तो मैं यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करूंगा और कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन पे आपको क्लिक कर देना है नीचे में। एंड गाइस यहाँ पे आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको कोई सा भी एक रीजन दे देना, अगर देना चाहते हो तो दे सकते हो, नहीं तो आपको कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे I spend too much time on Facebook को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो यह मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, आपको कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन पे आपको क्लिक करना है। एंड गाइस क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन होगा। एंड यहाँ पे आप चाहो तो अपना मैसेज, अपना फोटोज, अपना जितना चीज़ आपने फेसबुक अपलोड किया हुआ सारा कुछ को डाउनलोड भी कर सकते हो, नहीं तो आपको डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पे आपको अपना फेसबुक का पासवर्ड एंटर कर देना है। फिर उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप पढ़ सकते हो कि आपका अकाउंट 30 दिनों के बाद डिलीट होगा। 30 दिनों के अंदर में अगर आप अपना फेसबुक को फिर से लॉगिन कर लेते हो तो आपका Facebook account delete नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर दिया हूँ। फिर उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि ऑटोमेटिकली ही फेसबुक लॉग आउट हो चुका है और यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है और यह ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो जाएगी, ठीक है। लेकिन 30 दिनों के अंदर में अगर आप अपना फेसबुक आईडी को फिर से लॉगिन कर लेते हो तो दोस्त आपका फेसबुक आईडी डिलीट नहीं होगा, ठीक है। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।